नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। सिनेमा की कहानियों में आपने देखा होगा कि खलनायक को उस वक्त मार दिया जाता है जब वो किसी काम का नहीं होता है, नेताओं और व्यापारियों का। तो क्या अल-बगदादी के साथ यही हुआ? अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने टीवी प्रसारण में यह घोषणा की कि अल-बगदादी मारा गया। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं अब्दुल रहमान, जो कि अंतर्राष्ट्रीय विषयों पर लिखते हैं। तो यह अल-बगदादी की पूरी परिघटना क्या है, इसके बारे में बताएँ हमारे दर्शकों को।
<clears throat> शुक्रिया अजय जी। अल-बगदादी जो है, अबू बकर अल-बगदादी, वो आईएसआई जो इस्लामिक स्टेट था उसका चीफ था। और ये पहली बार नहीं है कि उनको मारने की घोषणा की गई है, इसके पहले भी दो तीन बार ऐसा हो चुका है। और ये इस बार डिफरेंस ये है कि अमेरिका राष्ट्रपति ने प्रॉपर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये घोषणा की कि बगदादी एक मिशन में मारा गया। उस मिशन का नाम उन्होंने एक एड वर्कर थी जो आईएसआईएस के खिलाफ iraq में काम कर रही थी, उनकी हत्या कर दी गई थी, उनके नाम पे रखा था। तो आमतौर पे माना जाता है कि बगदादी के मरने से आईएसआई आईएसआईएस के ऊपर जो लड़ाई थी उसका एक निर्णायक एक निर्णायक पहल है, ये एक निर्णायक मोमेंट है। और इससे क्या होगा कि हो सकता है कि आईएसआईएस के खिलाफ लड़ाई जो है वो ज़्यादा सक्सेसफुल हो, ज़्यादा सफल हो।
इसको थोड़ा सा और विस्तृत तरीके से दर्शकों को बताइए कि अल-बगदादी और आईएसआईएस कैसे जुड़ते हैं और वहां की जो क्षेत्रीय समीकरण बनते हैं iraq, Syria, लीबिया से, और किस तरह के पहचान के आधार पर हिंसाएं की गई, इसको थोड़ा और विस्तृत तरीके से बताएं।
आ, जैसा हम लोग सब जानते हैं, 2003 में जब iraq पे हमला हुआ अमेरिका के द्वारा, तो उस हमले में वहाँ के लोगों को अलग अलग तरीके से आतंकवादी कह के या कुछ कह के गिरफ्तार किया गया। बगदादी भी उनमें से एक था जो 2003 में उसको अमेरिकन फोर्सेस ने वहाँ पे गिरफ्तार किया। एक साल के बाद छोड़ दिया गया, बट उसके बाद से क्या हुआ, धीरे धीरे वो अलकायदा के साथ जुड़ा और अलकायदा से बाद में टूटकर उसने अप, अपना एक अलग संगठन बनाया वहाँ पे लोकल। और 2014 के आसपास उन्होंने पूरे iraq पर, Syria के कुछ उत्तरी पूर्वी भागों पर कब्जा कर लिया और फाइनली कहा कि हम यहाँ पे एक इस्लामिक खिलाफत बनाना चाहते हैं, बनाएंगे, जो कि उसके बाद हम सब जानते हैं कि कैसे दुनिया भर के लोग अलग अलग तरी जगहों से वहाँ जाके खिलाफत के हक में लड़ाई करने के लिए मैदान में आए।
हम्म हम्म इसे आसान खिलाफत का मतलब?
खिलाफत एक संस्था है इस्लाम में, जिसके हिसाब से जो इस्लामिक नेशन है पूरी दुनिया भर में जितने भी इस्लामिक मुसलमान हैं, जो इस्लाम को मानने वाले लोग हैं, उनका जो राजनीतिक जो प्रमुख होता है उसको खलीफा कहा जाता था। अब नहीं है। 1924 में मुस्तफ़ा कमाल अतातर्क ने जब ऑटोमन एम्पायर का खात्मा हुआ उसके बाद उन्होंने खिलाफत को भी ख़त्म कर दिया, तो खिलाफत नहीं थी। तो अबू बकर अब बगदादी ने 2014 में ये घोषणा की कि हम उसी खिलाफत को दोबारा से स्थापित करेंगे। तो ये इस मामले को ले, इसके कारण क्या हुआ कि जो iraq में, Syria Syria में बहुत सारे जगहों पर लड़ाइयाँ हुई, उन लड़ाइयों में मुसलमान भी मरे, दूसरे धर्म के मानने वाले लोगों को भी मारा गया। दुनिया भर से जितने भी अलग अलग तरह के लोग जो iraq में रिकंस्ट्रक्शन का काम कर रहे थे या Syria में कुछ काम कर रहे थे, उनके खिलाफ भी हमले हुए। और बगदादी इन सारे ही हमलों को एक तरीके से कहिए वो उसका नेता था, वहाँ पे सरगना था, <laughs> सरगना कह सकते हैं।
सरगना, हाँ।
तो <clears throat> बगदादी के के खिलाफ जो मूवमेंट है, बेसिकली बगदादी के खिलाफ जो एक्शन है, वो एक तरीके से माना जाता है कि वो इस्लामिक खिलाफ खिलाफत का जो मामला था उसके खिलाफ एक लड़ाई है। आमतौर पे कहा जाता है कि इस्लामिक खिलाफत है या जो IS है, आईएसआईएस जो है वो अमेरिका के ही नीतियों का के कारण पैदा हुआ, क्योंकि अमेरिका ने जिस तरीके से अराजकता क्रिएट की, अराजकता का निर्माण किया 2003 के हमलों के बाद, उसके पहले भी और उसके बाद भी, उस अराजकता का इस्तेमाल करके अलग अलग छोटे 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 कह सकते हैं आपकी सरगना, आप जिसको कहते हैं सरगना पैदा हुए, और उन सरगनाओं ने अपने अपनी अपने अपने संगठन बनाए और उन संगठनों का कई, जब सीरियन Syria में सिविल युद्ध हुआ युद्ध हुआ तो उस युद्ध में इन सरगनाओं का इस्तेमाल जो साम्राज्यवादी ताकतों ने अपने हित के लिए किया, जैसे अमेरिका हो, तुर्की हो बगल में, उसने भी आईएसआई को सपोर्ट किया।
हम्म जैसे कि अमेरिका।
बाद में यही आईएसआई उनके खिलाफ भी हो गया, जब उनको लगा कि हम और इससे बड़ा अचीव कर सकते हैं, इससे ज़्यादा उपलब्धि हासिल कर सकते हैं, तो उन्होंने उनके खिलाफ भी हमले शुरू कर दिए। तो एक तरीके से उन्हीं के द्वारा जो निर्मित ये संस्था, ये जो संगठन थे, उन्होंने उसके खिलाफ आ, काम किया। तो उसका फिर साम्राज्यवाद इसका भी इस्तेमाल करता है। उस बगदादी के का इस्तेमाल करके अमेरिका ने अपने जो उसके खिलाफ जो आ, लोगों का गुस्सा था iraq में और Syria में, उसको एक तरीके से ओवरकम किया, उसको और क्या किया कि अपने सेनाओं को वहाँ रखने का एक तरीके से आप कह सकते हैं बहाना मिला उसे आईएसआईएस के खिलाफ लड़ाई के नाम पे, और उस कारण से उस अमेरिकन फोर्सेस वहाँ पे बनी रही, और सिर्फ iraq में नहीं बनी रही, Syria में भी घुसी। Syria में भी कुर्दों के साथ मिलकर, एसडीएफ के साथ मिलकर वो आईएसआईएस के खिलाफ लड़ाई करके वहाँ पे तेल के जितने भी बड़े बड़े कुएं थे वहाँ पे इराकी अमेरिकन फोर्सेस ने कब्जा कर लिया।
आप साम्राज्यवाद साम्राज्यवादी ताकतों का उल्लेख कर रहे हैं जिसमें अमेरिका भी आता है, तो खबरें कहती हैं कि 2003 में सद्दाम हुसैन को कब्जा कर लिया, सद्दाम को कैप्चर कर लिया गया, जबकि 2004 में इलेक्शन थे अमेरिका में। फिर 2011 में osama bin ladin को मार दिया गया, 2012 में इलेक्शन थे। तो क्या यह कहा जाए कि अपने फायदे को देखते हुए इस बार फिर से हत्याएँ करवाई गई हैं और पहले कुछ नहीं कहा गया?
आ, हम सीधे सीधे नहीं कह सकते क्योंकि आ, ये बहुत ही षड्यंत्र की जो सिद्धांत है ना उस पर कॉन्स्पिरेसी थियरी लगेगा।
हम्म। हाँ, कर।
लेकिन हम ये कह सकते हैं कि ऑफ कोर्स इसका राजनीतिक इस्तेमाल होता है। osama bin ladin की आ, के खिलाफ जो ऑपरेशन हुआ उससे Obama को राजनीतिक तौर पे फ़ायदा हुआ। आ, उसी तरीके से ट्रंप जो अभी इस समय घरेलू राजनीति में उनके खिलाफ महाभियोग चल रहा है, उनको उनकी बहुत सारी आलोचना हुई कि Syria में जो उन्होंने अपनी सेनाओं को वापस बुलाने का फैसला लिया उसके कारण से उनके जो सहयोगी थे कुर्द्स, उनके खिलाफ तुर्की को हमला करने का मौका मिला। तो इस सारी आलोचनाओं का एक जवाब कह सकते हैं। एक दूसरा, आप ये भी देखिए कि चुनाव आने वाले हैं, अमेरिका में भी चुनाव आने वाले हैं और बगदादी जो है चूंकि वो आतंकवाद का चेहरा है, अमेरिका में दुनिया भर में लोग उसको आतंकवाद से जोड़ के देखते हैं, तो जो आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई का नेता बनना है तो आपको बगदादी को मारना पड़ेगा। तो हम कह सकते हैं कि इसका राजनीतिक इस्तेमाल होगा, चुनाव में होगा, ट्रंप के अपने खिलाफ जो उनके हमले चल रहे हैं उनके खिलाफ अमेरिका की राजनीति में उसको दबाने के लिए इस्तेमाल होगा, तो इसका इस्तेमाल हो सकता है ऑफ कोर्स।
एक बात सवाल और उठता है कि बगदादी जैसी जो परिघटनाएँ हैं जो विश्व स्तर पे नामी गिरामी हैं, उनको हथियार देने कहाँ से आता है, उनके लिए गाड़ियां, ये उनके लिए और भी चीजें जो सप्लाई होती हैं, वो बताते हैं कि पूरा का पूरा एक नेटवर्क बना है दुनिया का जो इन्हें सपोर्ट करता है। तो हम ऐसा क्यों कहें कि आतंकवाद के जिम्मेदार कारक ही उनको नहीं मार रहे हैं?
इस सवाल का जवाब तो बहुत ही आ, ये बहुत डिफिकल्ट एक तरीके से कहिए क्वेश्चन है, उसके लिए बहुत टाइम चाहिए हमारे पास। हमारे पास मुझे लगता है उतना समय है नहीं, पर ये एक चीज़ कहना चाहते हैं कि ये इस जो ये हमला जो हुआ अभी तक इसके खिलाफ कोई सबूत नहीं है हमारे पास। हमने ये सुना कि ट्रंप ने घोषणा की कि बगदादी की हत्या कर दी गई है, ना तो हमारे पास कोई सबूत है, ना तो उनकी लाश है, आ, ना तो हमारे पास ये है कि आ, ये देखिए कि रशियन russia और ये ट्रंप ने कहा कि russia और तुर्की को, जो कि तुर्की नाटो का अलाई है, नाटो का मेंबर है, उनको बताया, लेकिन russia के डिफेंस मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन ने बाकायदा कहा कि हमें इसकी कोई जानकारी नहीं थी। क्यों क्यों ये इम्पोर्टेंट है? क्योंकि Syria का जो एयर स्पेस है जहाँ से उनके iraq में अमेरिका की सेनाएँ हैं, iraq से उड़ के अगर आप इदलिब में जाएँगे, जो करीब करीब मतलब छः सात सौ किलोमीटर दूर है वहाँ से, इतनी दूर जाएँगे तो जो एयर कंट्रोल कर रहा है एयर स्पेस, Syria Syria की सरकार हो, यहाँ पर russia की सरकार, russia का सेना है, उनको तो पता चलना चाहिए, लेकिन उनके हिसाब से ऐसा कुछ हुआ नहीं, तो उनके पास कुछ सबूत नहीं है। तीसरा, इदलिब जो है वो अभी जिनके कब्जे में है वो सीरियन गवर्नमेंट के कब्जे में नहीं है, ना रशियन के, russia के कब्जे में है। वो जिसको कहते हैं अल नुसरा फ्रंट, जो एक ज़माने में, एक ज़माने में क्या दो चार साल पहले अल कायदा का अंग हुआ करता था, और आईएसआईएस और अल कायदा में राइवलरी है, दोनों एक दूसरे को के खिलाफ मतलब युद्ध करते हैं, मारते हैं एक दूसरे के कैडर्स को।
हम्म हम्म। हम्म
तो ऐसा कैसे हो गया कि अल-बगदादी जो है उस जगह पे रह रहा था, जो ये गांव है वेस्टर्न Syria में, उस इदलिब में वहां रह रहा था जो कि उनके राइवल्स के कब्जे में है, उनके दुश्मनों के कब्जे में है।
हम्म हम्म
तो ये सारी चीज़ें अगर हम देखें तो ये जो ट्रम्प की घोषणा है उसकी क्रेडिबिलिटी जो है, उसका जो आ, हाँ साख जो है वो सही हमें लगता नहीं।
हम्म हम्म बिल्कुल। साख।
जैसा मुझे हमें लगता है कि जैसा पिछली बार क्लेम किया गया था,
यही। हाँ, जैसे कि बार बार खबरें मीडिया में आती हैं कि बगदादी को मार दिया गया, उसी तरह ये भी एक संदेह है और इसके साख पे भी सवाल है, जैसे कि आपने बहुत अच्छे तर्क दिए।
मार दिया गया है, हाँ ये भी हो, हो सकता है, हो सकता हाँ।
अंतिम सवाल आपसे यही कि क्या कहते हैं कि अमेरिका ने कुछ दिन पहले कहा था कि वो Syria से अपनी सेनाएं हटा लेगी, लेकिन फिर से वो Syria में अपनी सेनाएं भेज रही हैं, तो और अल-बगदादी को मारने की खबर भी पुष्टि घोषणा कर दी गई, तो इन सबका प्रभाव कैसा पड़ता हुआ आपको दिख रहा है?
आ, हम जानते हैं कि अक्टूबर के दूसरे वीक में तुर्की ने उत्तर पूर्वी Syria पे हमला कर दिया, क्योंकि वहाँ पे उनको लगा कि आ, उनके खिलाफ, उनके देश में जो पीकेके है, कुर्दिश अलगाववादी तत्व हैं, उनके जो समर्थक हैं वो एसडीएफ में हैं, तो हमारे देश को खतरा हो सकता है। इस नाम पे उन्होंने हमला कर दिया। उस हमले के के पहले अमेरिका ने घोषणा की कि हम जो हमारे, ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड मामला है यहाँ पर देखिए, अमेरिका का जो सहयोगी है आईएसआई के खिलाफ लड़ाई में वो एसडीएफ था, उससे सहयोग छोड़ के उन्होंने, अमेरिका ने घोषणा किया कि हम अपनी सेनाएं इस उत्तर पूर्वी Syria से वापस बुला रहे हैं।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
जब इसकी आलोचना हुई, अमेरिका में भी हुई, दुनिया भर में हुई, कुर्द्स ने इसकी आलोचना की, तो फिर ट्रंप ने कहा कि हम सी टर्की को बोलेंगे कि वो आम लोगों पे हमला ना करें, आतंकवादियों पे सिर्फ हमला करें। अभी क्या हुआ कि जब ये पता चला कि अगर आप Syria से हटेंगे तो Syria के जो तेल और गैस के संसाधन हैं जो उन्हीं क्षेत्रों में हैं जहाँ पे कुर्द्स का कब्जा है, और चूंकि कुर्द्स ने Syria के सरकार के साथ सहयोग कर लिया है, तो ये सारे तेल और गैस के जो कुएं हैं वो Syria सरकार के पास चली जाएगी और Syria की सरकार मजबूत होने की संभावनाएं बढ़ जाएंगी। तो इस डर से कि Syria की सरकार मजबूत हो ना हो जाए और वहाँ पे जो युद्ध हो रहा है वो ख़त्म हो जाएगा, इस डर से अमेरिका ने, ट्रंप ने वो घोषणा वापस लेते हुए अपनी सेनाएं वापस भेजने का फैसला लिया।
हम्म हम्म।
तो अब अब इस बगदादी को मारने के पीछे क्या इस फैसले का कुछ संबंध है कि नहीं, ये अभी कहना थोड़ी जल्दबाजी होगी, पर हमें देखना पड़ेगा कि क्या इसमें संबंध है या नहीं है।
शुक्रिया इस विषय पर हमसे बातचीत करने के लिए। केवल बगदादी मारा नहीं गया, मारे गए के पीछे जो राजनीति है उसे समझाया बहुत अच्छे तरीके से अब्दुल जी ने। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।